उत्तर प्रदेश में गाजीपुर की एमपी एमएलए कोर्ट ने शनिवार यानी कि 29 अप्रैल को गैंगस्टर के एक मामले में मुख्तार अंसारी और उनके बड़े भाई अफजाल अंसारी को दोषी करार दिया। मुख्तार बांदा जेल में बंद है, जबकि उनके बड़े भाई और सांसद अफजाल अंसारी को हिरासत में लेकर गाजीपुर की जेल भेजा गया। तीस साल पहले राजनीति में कदम रखने वाला मुख्तार देखते ही देखते प्रभावशाली नेता बन गया। उससे पहले मुख्तार पूर्वांचल में गैंगवॉर से चर्चा में आया था। आइए आपको बताते हैं मुख्तार अंसारी की पूरी कहानी क्या है, क्राइम कुंडली क्या है, राजनीतिक सफर क्या रहा। अस्सी के दशक में मुख्तार अंसारी साधु मखनू गैंग का सदस्य था। उन्नीस सौ इक्यानवे में मुख्तार अंसारी ने पहला चुनाव गाजीपुर की सदर सीट से निर्दलीय लड़ा और हार गया। इसके बाद मुख्तार ने अपने भाई की सीट मोहम्मदाबाद से सटी Mau जिले की सदर सीट से किस्मत आजमाई। उन्नीस सौ पचानवे में पहली बार विधायक बना। बाद में वो Mau सदर सीट से पांच बार विधायक हुआ। उन्नीस सौ छियासी में मुख्तार अंसारी का नाम सच्चिदानंद रॉय हत्याकांड में सामने आया और इसके बाद पूर्वांचल में गैंगवार से मुख्तार अंसारी सुर्खियों में बना रहा। अपराध की दुनिया से ठेके, पट्टी, विवादित जमीन लूट कर अपनी छवि बनाने वाले मुख्तार कामयाब रहा। राजनीति में प्रवेश के बाद मुख्तार ने रसूख के साथ दौलत भी खूब कमाई और अपने करीबियों को भी कमाई करवाई। साल उन्नीस सौ पचानवे के बाद मुख्तार की निगाह गाजीपुर कोतवाली क्षेत्र के महुआबाग बाजार के एक प्लॉट पर पड़ी, जहां शिया मुसलमान का कब्रिस्तान आबाद था और कुछ हिस्से में झुग्गी झोपड़ी बनाकर लोग चाय की दुकानों के साथ रहते भी थे। उस जमीन को मुख्तार अंसारी ने धीरे-धीरे कब्जाना शुरू कर दिया। सूत्र बताते हैं कि वहां पर काबिज लोग थे, उन सभी को धीरे-धीरे हटा दिया गया और वहां रकबे से ज़्यादा जगह को कब्जा करके गज़ल होटल और शॉपिंग कॉम्प्लेक्स का अवैध निर्माण किया गया। इसके पीछे आज भी थोड़ी सी जगह कब्रिस्तान के लिए छोड़ी गई। जानकारों की माने तो बाबत मुकदमेबाजी भी हुई, लेकिन नतीजा सिफर हुआ। 2002 के चुनाव में मुख्तार अंसारी का भाई अफजाल अंसारी मोहम्मदाबाद सीट से चुनाव लड़ा और भाजपा के कृष्णानंद राय से हार गया। इसके बाद अक्टूबर 2005 में Mau में त्रिस्तरीय पंचायत चुनावों के दौरान दंगे भड़के और मुख्तार को जेल जाना पड़ा। उनतीस नवंबर 2005 को बीजेपी विधायक कृष्णानंद राय की हत्या हुई और फिर बदलती सरकारों के साथ आज तक जेलें भी बदलती रही, लेकिन मुख्तार अंसारी बाहर ना आ सका। जानकार बताते हैं कि मुख्तार को भले ही गरीबों का मसीहा कहा जाता हो, लेकिन गजल होटल का निर्माण कब्रिस्तान की जमीन पर अवैध रूप से हुआ था, जिसका नतीजा यह रहा कि उसका परिवार आज तक परेशान है। आज मुख्तार अंसारी, उसका बड़ा बेटा और विधायक अब्बास और बहू निकहत जेल में हैं। बीवी अफशा बेगम और अब छोटा बेटा उमर फरार है, जबकि गजल होटल के साथ कई अन्य प्रॉपर्टीज पर बुलडोजर चल चुका है और वे सभी सीज किए जा चुके हैं। जानकार यह भी बताते हैं कि वक्फ यानी कि कब्रिस्तान की जमीन पर अवैध कब्जा कर गजल होटल का निर्माण मुख्तार को भारी पड़ा और राजनीतिक वर्चस्व की लड़ाई में मुख्तार के दिन फिर गए। भाजपा विधायक कृष्णानंद राय के काफिले पर अंधाधुंध फायरिंग हुई, जिसमें विधायक रॉय समेत सात निर्दोष लोग मारे गए। इसके बाद मामला दिल्ली के सदन में काफ़ी दिनों तक गूंजता रहा। माना जाता है कि कब्रिस्तान की ज़मीन पर होटल गज़ल का निर्माण और विधायक के काफिले में निर्दोष लोगों की मौत के बाद से ही मुख्तार के करियर को उथल पुथल का सामना करना पड़ा। इसका अंजाम यह रहा कि मुख्तार अंसारी की अर्श से फर्श तक की कहानी आज चर्चा में है, आज आम लोगों की पहुंच में है।